Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो गाइस एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं BZYCT-131 आपका कोर्स कोड है, एनिमल डाइवर्सिटी आपके बुक का नाम है एंड यूनिट 12 आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। यूनिट 12 में आपका जो टॉपिक जो रहने वाला है वो है एग्नेथा, और एग्नेथा जो है आपका जॉलेस फिश होता है, ये आप जानते भी होंगे। तो देन सबसे पहले आप सभी को ये भी मालूम होना चाहिए कि आपने प्रीवियस टॉपिक क्या पढ़ा था। तो देन गाइज मैं आप सभी को बता दूं, प्रीवियस टॉपिक आपका वर्टिब्रेटा था, जिसे हम क्रैनिएटा भी कहते हैं, या मैं कहूँ Chordata के बारे में हमने प्रीवियस क्लास जस्ट पूरी जो वीडियो जो थी हमारी Chordata पे बेस्ड थी। तो आई होप सो आप सभी ने जो प्रीवियस टॉपिक या मैं कहूँ प्रीवियस वीडियो को वॉच करके आए होंगे, देन तभी एग्नेथा को यहाँ पे आप एग्नेथा की क्लास लेने आए होंगे। ठीक है, अगर अभी तक नहीं देखा है तो फटाफट आप जाके हमारी प्रीवियस वीडियोस को जाके फटाफट देख ले। साथ ही साथ जो BZYCT-133 के जो कोर्सेज चल रहे हैं हमारे दूसरी क्लास, उनको भी जाके अटेंड करिए, वहाँ पे इंटेगुमेंट्री की क्लास जाके फटाफट लगा लीजिए। ठीक है, पेपर नज़दीक आ रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमें फोकस करना है अपने सिलेबस कंप्लीटेशन पे। ठीक है, तो देन बात कर लेते हैं आज की टॉपिक पे। तो आज की टॉपिक वही सिमिलर हमारा एग्नेथा है, जिसमें कि हम hagfishes के बारे में बात करेंगे, लैम्प्रेज के बारे में बात करेंगे, उनके करेक्टरिस्टिक फीचर्स के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ ancestry, evolution, sorry affinities of वो क्या है जस्ट एग्नेथा के बारे में हम uh, बात करने वाले हैं आज की वीडियो में। ठीक है, तो कोशिश करूंगा कि आज एक ही वीडियो में कंप्लीट करूं, या फिर एक काम करेंगे हम कि hagfishes को पहले वीडियो में टॉपिक में कंप्लीट करते हैं और देन lamprey को हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करते हैं। ठीक है, इससे रहेगा लेक्चर ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। क्लियर है? तो देन आप हमें at the rate bio lecturer में से भी फॉलो कर सकते हैं। ये हमारा TELEGRAM Channel है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहीं पे मैंने आप सभी के लिए जो सॉल्विंग असाइनमेंट्स हो गए, नोट्स हो गए और साथ ही साथ इग्नू के रिलेटेड जितने भी नोटिफिकेशंस वगैरह है वो आपको वहीं पे मिल जाते हैं। तो फटाफट जाके हमारे TELEGRAM Channel को भी जाके सब्सक्राइब कर दीजिए। देन आ जाते हैं हम टॉपिक पे। तो टॉपिक जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है और जैसा कि मैंने बता भी दिया था क्या है, Agnatha-Jawless Fishes। ठीक है, तो देखिए एक्चुअल में Agnatha फिशेस तो नहीं होता, जस्ट ट्रू फिश नहीं कहेंगे हम, है ना। तो जस्ट ये क्या है, जॉलेस फिशेस है। क्या है, जिनके पास जॉज नहीं पाया जाता है। क्लियर है? तो देखिए गाइस, एग्नेथा के कुछ फीचर्स भी होते हैं, या फिर हम पहले क्या है एग्नेथा को आ, में दो स्पीसीज पाए जाते हैं, जस्ट lamprey और क्या है आपका आ, ये क्या नाम है, hagfishes। हाँ, तो lamprey और hagfishes को हम जस्ट साइक्लोस्टोमा में पहले कुछ समय पहले क्या है एक तरीके से हम रखते थे, एक ही ग्रुप में रखते थे, बट क्या है उसमें कुछ मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंसेस के कारण हम क्या है उनको डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप में रखने लगे हैं। तो हम उसके बारे में भी जानेंगे कौन कौन से आपके डिफरेंट ग्रुप हैं, कौन कौन से क्लास है, कौन कौन से सुपर क्लास है। सुपर क्लास तो एक ही आपका एग्नेथा है, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट हम ग्रुप के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। तो देन यहाँ पे हम लेक्चर स्टार्ट करें उससे पहले फटाफट हम हमारे यूट्यूब चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। देन वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करिएगा, ठीक है, जरा सा भी स्किप नहीं करना वीडियो को, ठीक है, फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हैं। बाकी देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम क्या स्ट्रक्चर में इंट्रोडक्शन जानेंगे, देन उसके बाद उसके ऑब्जेक्टिव्स, बहुत जरूरी होता है ऑब्जेक्टिव्स जाना किसी भी चैप्टर का, then ancestry and affinities of Agnatha के बारे में जानेंगे, देन यहाँ पे लिविंग जॉलेस फिशेस के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के भी बारे में बात करेंगे। उसके बाद हमारा क्लासिफिकेशन आएगा तो देन उस पर भी हम डिस्कस करेंगे, then summary, terminal question and then their answers are here, ठीक है। तो कुछ ये टॉपिक्स आपके होने वाले हैं और इनको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं इंट्रोडक्शन पे। तो देखिए गाइज, इंट्रोडक्शन की हम बात करें तो इंट्रोडक्शन में आपको हमें क्या बताना है, जस्ट, अ, क्या कहते हैं, lampreys के बारे में, hagfishes के बारे में या एग्नेथास के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं और बता दूं, जस्ट अगर मैं इनको, अ, आपको मैंने पिछली क्लास में क्या बताया था, अ, जस्ट Chordata के बारे में बताया था। किसके बारे में बताया था? Chordata के बारे में। तो Chordata में मैंने ये बताया था कि Chordata में आपके थ्री, तीन चीज़ें पाई जाती हैं। एक हो गया आपका यूरो Chordata, यूरो, यहाँ पे हम सब फाइलम की बात कर रहे हैं, ठीक है। Chordata जस्ट अ फाइलम है, ठीक है, Chordata फाइलम है, और यहाँ पे यूरो Chordata जो है सब फाइलम है, ठीक है, यूरो Chordata. देन उसके बाद आपका आता था सिफेलो Chordata, ठीक है। ये सारी फीचर आप जानते होंगे अगर हम अपने हमारी प्रीवियस क्लासेस को लगाया होगा, सिफेलो Chordata. उसके बाद हमारा क्या आता था, क्रेनिएटा आता था, ठीक है, <clears throat> क्रेनिएटा। मैं आप सभी को बताने वाला ये हूँ, अ, कि जो आपका क्रेनिटा है वो ये सॉरी एग्नेथा है वो कौन से सब फाइलम से बिलोंग करता है। तो यही जो आपका क्रेनिटा जो लास्ट वाला जो था, हमने जो वर्टिब्रेटा या क्रेनिटा दोनों में से एक कह लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वर्टिब्रेटा भी कह सकते हैं हम इसको। तो वर्टिब्रेटा के ही अंदर आपका ये जो एग्नेथा जो है ये आपका आता है। तो देखिए यही, अ, एक क्लासिफिकेशन होता है हमारा इसमें वर्टिब्रेटा में एग्नेथा के रूप में, एग्नेथा, ठीक है, एग्नेथा आप सभी जानते हैं क्या होता है, तो जॉ, जॉलेस फिशेस कहलाता है, फिशेस, ठीक है। और एक क्लासिफिकेशन होता है गाइज हमारा ग्नैथोस्टोमेटा, ग्नैथोस्टोमेटा, क्लियर है, यानी जिनके पास जॉज पाए जाते हैं, यानी जॉड फिशेस तो नहीं कहेंगे, जस्ट जॉड, अ, एनिमल्स कह सकते हैं, ठीक है, अ, एनिमल्स, हाँ। क्योंकि ग्नैथोस्टोमेटा के अंदर भी दो क्लास आता है, जस्ट इस तरीके से। यहाँ पे एक क्लास आता है आपका, कौन सा आता है बताइए, अ, <clears throat> ये हमारा सुपर क्लास है, एग्नेथा क्या है, सुपर क्लास है, ग्नैथोस्टोमेटा क्या है, सुपर क्लास है, ठीक है। अब इसके नीचे आपका दो क्लास आता है, एक हो गया आपका पाइसेस हो गया, उसके बाद यहाँ पे आते हैं टेट्रापोड्स, टेट्रापोड्स, ठीक है। टेट्रापोड्स के बारे में मैंने इंटीग्यूमेंट में भी बताया था आपको, इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम में टेट्रापोड में आपके आ जाते हैं एम्फीबियंस आ जाएंगे, रेप्टाइल्स आ जाएंगे, एविस आ जाएंगे, और क्या आ जाएंगे बताइए गाइस, मैमल्स आ जाएंगे, ठीक है। इसी प्रकार से पाइसेस में भी हम दो, अ, क्या है क्लासेस के बारे में जानेंगे। अ, क्लासेस के बारे में नहीं, जस्ट हम कह लें ये क्या कहते हैं इनके क्लास, हाँ ठीक है, क्लास के बारे में जानेंगे। देखिए तो यहाँ पे आपको कॉन्ड्रिक्थाइज हो गया, आई थिंक स्पेलिंग थोड़ा सा गलत हो गया यहाँ पे, यहाँ पे मैं सही कर देता हूँ, कॉन्ड्रिक्थाइज। और दूसरा है आपका बताइए ऑस्टियो, ऑस्टियोथाइज, ऑस्टियोथीज कह लो, जो कहना है कह लो, है ना। तो यानी हम बोनी फिशेस और क्या है, अ, और आपका क्या हो गया, अ, कार्टिलेजियस फिशेस के बारे में, ये ऊपर वाला हो गया कार्टिलेजियस और दूसरा हो गया बोनी, ठीक है। तो वैसे अगर एक्चुअल में हम कहें ट्रू फिशेस के बारे में तो ट्रू फिशेस आपके पाइसेस होते हैं। एग्नेथा जो है आपका ट्रू फिशेस नहीं होता है, जस्ट उनमें जो फीचर्स वगैरह होते हैं जस्ट बहुत ही डिफरेंट होते हैं जो कि आपके पाइसेस में नजर आते हैं। बात करें इनकी बॉडी में तो बॉडी जो इनका होता है जस्ट कार्टिलेज का बना होता है, और भी बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इनमें, अ, गिल स्लिट्स वगैरह पाया जाता है, गिल स्लिट्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है इनमें। अ, सब चीज़ें के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देन यहाँ पे हम इंट्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को बस ये समझाना था कि जो आपका एग्नेथा है, जस्ट ये वर्टिब्रेटा आपका क्या हो गया, अ, स-, अ, सब फाइलम हो गया, और एग्नेथा क्या हो गया आपका सुपर क्लास हो गया। और यही सुपर क्लास में दो स्पीसीज आते हैं आपके, जो कि आपके हो गए hagfishes हो गए और लैम्प्रेज हो गए, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में हम क्या है पर्टिकुलरली एक एक करके पढ़ेंगे, और उससे पहले हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स के बारे में ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस यूनिट में हमने जस्ट मतलब लास्ट यूनिट में हमने जस्ट क्या है फाइलम Chordata के बारे में जाना था, Chordata में Chordata के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स के बारे में हमने जाना, और किन किन में, अ, जस्ट <clears throat> कितने टाइप्स के होते हैं कॉर्डेट्स, अ, है ना, अ, मतलब सब फाइलम वगैरह, तो उनके बारे में भी हमने जाना था। You learn about the five salient feature, यानी साथ ही साथ हमने Chordata को अगर हम Chordata कहें तो किन किस बेसिस पर हम कह सकते हैं, तो उनमें हम क्या है फाइव सैलेंट फीचर्स के बारे में हमने जाना था, या मैं कहें होलमार्क्स के बारे में जाना था, जो कि एक तरीके से Chordata को उसकी आइडेंटिटी देते हैं, उसकी पहचान देते हैं, ठीक है। और ये सारी चीज़ें जो है, अ, द-, अ, क्या है that set them apart from the other phyla, और यही सारी चीज़ें जो है इनके जो फीचर है सैलेंट फाइव सैलेंट फीचर जो है वो अदर फाइला से इनको क्या है, अ, अलग करती है। समझ में आ रहा होगा, डिसिमिलर मतलब एक तरीके से अलग करती है ना।
देन डिफरेंट करती है। तो देन यहाँ पे कौन कौन से आपके सैलेंट फाइव फीचर्स थे, तो यहाँ पे देखिए नोटोकोड हो गया आपका, डोर्सल होलो नर्व कोड हो गया, साथ ही साथ फेरेंजियल स्लिट्स हो गए, गिल स्लिट्स, है ना, या फिर पाउचेस भी कह सकते हैं, स्लिट्स को हम पाउच कहते थे, और एंडोस्टाइल हो गया जिसे हम थायराइड ग्लैंड भी कहते हैं, और उसके बाद पोस्ट एनल टेल, ठीक है। तो ये फाइव फीचर जस्ट इंडिकेट करते हैं आपको किसी भी Chordata को समझने के लिए, ठीक है। यानी कोई भी आपका Chordata हो, ये जो फीचर्स हैं ये उसके किसी ना किसी मतलब एम्ब्रियोनिक स्टेज में या लाइफ में उसके क्या है पाए जाएँगे। समझ में आ रहा होगा, some embryonic stage of life, ठीक है। या तो उसके बॉडी के मतलब <clears throat> पूरे लाइफ टाइम में पाए जा सकते हैं, या फिर कुछ एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में भी उसको ये जो फीचर्स हैं, चाहे नोटोकॉर्ड की बात कर लें, डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड की बात कर लें, या फेरेंजियल स्लिट्स की बात कर लें, ये मौजूद होंगे ही होंगे। समझ में आ रहा होगा। या post anal post anal tail की बात कर लें, ठीक है। Then even though then may not be seen and such as an adult chordate, ठीक है। और हो सकता है कि इनमें से कुछ फीचर जो है, जब क्या होता है कोर्डेट एडल्ट हो जाता है तो आपको इनमें से कुछ फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो हमने कुछ प्रिमिटिव सब फाइला के बारे में भी जाना था, यानी जो हमारे Chordata है, Chordata में फाइलम में जो सब फाइलम पाए जाते थे, जिसे हम प्रोटोकोर्डेट्स भी कहते हैं, तो प्रोटोकोर्डेट्स में आपके कौन कौन से आते थे, तो यूरोकोर्डेट्स और सिफेलोकोर्डेट्स, ठीक है। इनके बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है। सिफेलोकोर्डेट में जो एम्फियोक्सस नाम का या ब्रांचोस्टोमा जो है, इन स्पीसीज के बारे में जस्ट हमने पढ़ा था, ठीक है। इनको कलेक्टिवली हम प्रोटोकोर्डेट कहते हैं, ये भी मैंने बताया रखा है। ये रियली क्या है, इनवर्टिब्रेट्स कह सकते हैं, मोर क्लोजली हैं एक तरीके से, इनवर्टिब्रेट से मोर क्लोजली हैं, ठीक है। इसमें नोटोकोड जो होता है, अगर हम बात कर ले यूरोकोडेट का, तो यूरोकोडेट में बस टेल के पास ही थोड़ा सा नोटोकोड पाया जाता है। देन इसी तरीके से सिफेलोकोडेटा की बात करें तो इनमें नोटोकोड पाया तो जाता है, लेकिन बाद में जब ये एडल्ट होते हैं तो इनमें जो नोटोकोड होता है वो गायब हो जाता है। ये सब आप जानते होंगे। तो यही रीज़न है कि ये काफ़ी ज़्यादा इनवर्टिब्रेट से खुद को रिलेट करते हैं। समझ में आ रहा होगा आ, आ, क्या है, इनवर्टिब्रे रियली इनवर्टिब्रेट्स की तरह होते हैं, बट मोर क्लोजली रिलेट करते हैं किससे, वर्टिब्रेट से, ठीक है। To other invertebrate and represent the transition between the invertebrate and vertebrate animal, ठीक है। तो एक तरीके से हम इन स्पीसीज को ये मान सकते हैं कि एक तरीके से ये इनवर्टिब्रेट से वर्टिब्रेट तक के स्पीसीज का एक तरीके से ट्रांजिशनल ग्रुप कह सकते हैं ना, जस्ट इनमें ट्रांसफॉर्मेशन हुआ एक तरीके से, है ना, कन्वर्जन हुआ। एक समय पे ये इनवर्टिब्रेट्स रहे होंगे, जस्ट इनके अगर हम फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप की बात कर लें, है ना, तो कहीं ना कहीं एग्जिस्टेंस उनका रहा होगा, एंसेस्टर्स उनके रहे होंगे। देन ये धीरे धीरे क्या है, शिफ्ट हो गए आ, क्या कहते हैं, कोर्डेट्स में। देन यहाँ पे हम बात करेंगे about half a million year ago in the Cambrian period, यानी आधे मिलियन ईयर एगो की बात करें तो कैम्ब्रियन पीरियड के, तो यहाँ पे ब्रांच ऑफ कोर्डेट जो है वो क्या है, gave rise to the vertebrates, यानी वो क्या है, वर्टिब्रेट्स की तरफ बढ़ रहे थे। एक बहुत बड़ा जो ब्रांच था कोर्डेट्स का वो वर्टिब्रेट्स की तरफ बढ़ रहे थे, यानी क्रेनिएटा की तरफ बढ़ रहे थे, जिनमें कि आपको क्रेनियम लाइक स्ट्रक्चर या मैं कहूँ जो सिर के ऊपर कवर होता है, ब्रेन को कवर करने वाला कवरिंग होता है, क्रेनियम जिसे कहते हैं हम, तो उसकी तरफ बढ़ रहे थे, है ना, उनके मतलब ब्रेन को ढकने का कवर आ रहा था उनके, जस्ट डेवलप हो रहा था। तो then with the skeletal system is more complex nervous system and sense organ, they become successful finding to about food and avoiding become food for other animals, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, स्केलेटल सिस्टम और भी ज़्यादा एडवांस होता हुआ चला गया और nervous सिस्टम जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता चला गया। सेंस ऑर्गन, या nervous सिस्टम की बात करें तो ब्रेन, ये क्या कहते हैं आपका जो डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड था उसमें थ्री लोब्स बनने लगे, बाय क्या कहते हैं ट्राइपार्टाइट यानी फॉरहेड, क्या कह रहा हूँ, फॉर ब्रेन, मिड ब्रेन और साथ ही साथ हिंड ब्रेन का विकास होने लगा। साथ ही जो एक तरीके से एक एबिलिटी सी बनने लगी कि जिसमें कि वो क्या है फूड वगैरह जो है फाइंड कर सके, है ना। हम बात करें तो इसमें हमने यूरोकोडेट और सेफेलोकोडेट में देखा है तो वो बस एक जगह बैठे रहते हैं और उन पर फिल्टर फीडर मौजूद होता है, उनके जस्ट वाटर के माध्यम से जस्ट फूड इंटर कर जाता है, तो उनको जस्ट फूड को सर्च नहीं करना होता था, है ना, सिंपल लाइफ था बिल्कुल। लेकिन अब जैसे जैसे ब्रेन डेवलप हो रहा था कोडेट में, तो उनमें क्या है एक एबिलिटी आ रही थी, जस्ट वो फूड को फाइंड करने लगे थे और क्या है खुद को फूड बनने से बचा भी रहे थे, है ना, बिकमिंग फूड, यानी क्या है खुद को किसी के शिकार से बच बचा भी रहे थे, ठीक है, दूसरे का फूड बनने से बचा पा रहे थे। तो ये जो डेवलपमेंट जो होने लगा, देन उसके बाद इस यूनिट में हम क्या जानेंगे, the study of two primitive groups of subphyla vertebrates यानी hagfishes और लैम्प्रेज के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दो ग्रुप है वर्टिब्रेट का, जो कि वर्टिब्रेट में अभी मैंने बताया, वर्टिब्रेट जस्ट आपका सब फाइला है और सब फाइला के अंदर आपका आता है सुपर क्लास एग्नेथा, और एग्नेथा के अंदर आपके दो क्लासेस हैं, जस्ट ये hagfishes और लैम्प्रेज के बारे में बताएंगे इसमें। तो ये जो है स्पीसीज जो है ये ओनली लिविंग वर्टिब्रेट्स हैं, जो कि मतलब एक तरीके से इनमें लैक जॉज मिलेगा, यानी जॉज इनके पास नहीं मिलेगा, ठीक है, मुंह जो है एकदम खुला रहेगा, ओपन माउथ लाइक स्ट्रक्चर होगा। देन ये जो सुपर क्लास एग्नेथा के अंडर आते हैं ये भी मैंने बता दिया है। साथ ही हम इस यूनिट को स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको ब्रीफ डिस्क्रिप्शन जो है उसके इवोल्यूशन के बारे में भी हम जानेंगे जॉलेस फिशेस के, है ना, और उसकी एफिनिटीज़ और अदर फिशेस के बारे में भी थोड़ा बहुत हम डिस्कस कर लेंगे। देन नेक्स्ट हम डिस्क्राइब करेंगे क्या उसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक के बारे में, जो फर्स्ट वर्टिब्रेट जो है हमारे, जो कि जॉलेस फिशेस कहते हैं जिन्हें हम, है ना, two living group hagfishes और लैम्प्रेज के बारे में हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को जानेंगे। देन उसके बाद हम फटाफट देख लेते हैं एक बार ऑब्जेक्टिव्स को को नज़र मार लेते हैं। तो देन यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ये जब हम यूनिट पढ़ लेंगे तो हम क्या-क्या चीज़ जान पाएंगे। तो सबसे पहले तो देखिए हम ये जान पाएंगे जो एफिनिटीज़ ऑफ एग्नेथा है और मेजर ग्रुप ऑफ फिशेज है उनके बारे में हम समझ पाएंगे। साथ ही हम डिस्क्राइब कर पाएंगे कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ एग्नेथा के बारे में और क्या-क्या हम जान लेंगे। तो देन डिस्कस कर पाएंगे हम डिस्टिंग्विश Bit features of hagfishes and lampreys, यानी हम क्या है एक तरीके से डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे हैग फिशेज और लैम्प्रेज में। Lamprey क्या होता है, हैग फिशेज क्या होता है, क्या डिफरेंसेस है, है ना। अ, क्योंकि हम देख रहे हैं इनमें दोनों ही जॉलेस है, लेकिन क्या डिफरेंस है, अ, डिफरेंसेस है उनके बारे में हम इस चैप्टर में जानेंगे। देन डिस्क्राइब कर पाएंगे हम लाइफ साइकिल ऑफ लैम्प्रेज के बारे में, यानी लाइफ साइकिल किस तरीके का रहता है lamprey का, तो उसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ये एक फाइलोजेनेटिक ट्री है, या मैं कहूँ, अ, यहाँ क्या कहेंगे इसको, <clears throat> ये देखिए probable, uh, relationship jawless fishes and Gnathostoma, यानी ग्नेथोस्टोमा से यानी जॉड फिशेस से, या मैं कहूँ सॉरी जॉड स्पीसेस से किस तरीके से जो, इन Jawless Fishes का रिलेशनशिप, अ, हो सकता है। तो यहाँ पे इस चार्ट के द्वारा ये क्या है फाइलोजेनेटिक ट्री टाइप जो है स्ट्रक्चर इसके, या क्लैडोग्राफ कह सकते हैं इसको हम, इसके माध्यम से हम जानेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या extinct lineages and fishes shown in the broken boxes, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी बॉक्सेस इसमें क्या है बताया गया है कि जो स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो गए हैं उनसे रिलेट करता हुआ। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे lamprey, यहाँ पे सबसे पहले देखिए ये जो आपके लैम्प्रेज हैं या फिर हैग फिशेज हैं या एग्नेथा कह लें, तो एग्नेथा का एग्जिस्टेंस जो है पैलेजोइक एरा से देखने को मिलता है। पैलेजोइक में भी आपको देखेंगे, अ, तो यहाँ पे ऑर्डोविसियन पीरियड जो है, ऑर्डोविसियन पीरियड, सिलुरियन पीरियड जो है, इनके बिटवीन आपको देखने को मिलता है एग्जिस्टेंस, ठीक है। और इन सभी के आप सभी जानते होंगे कि जितने भी हमारे स्पीसीज है सबका एक कॉमन, अ, एंसेस्टर है जो कि कैम्ब्रियन पीरियड में रहा है। देन यहाँ पे हम देखेंगे ये जो वर्टिब्रेटा है ये आपके जस्ट यहाँ से डेवोनियन पीरियड होते होते यहाँ पे फिर, अ, मेसोजोइक में आपका कोई यहाँ पे नहीं दिख रहा। देन यहाँ पे सिनोजोइक में आप देखोगे हैग फिशेस और ये लैम्प्रेज में जस्ट डेवलप हो गया, ऐसा माना जाता है ना। देन अगर हम बात करें वैसी स्पीसीज की जो कि आपकी एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं लेकिन उनके पास भी जॉज नहीं होते थे, तो यहाँ पे ऑस्ट्रेकोडर्म आप देख रहे होंगे। ऑस्ट्रेकोडर्म जस्ट उनके बॉडी के ऊपर या हेड के ऊपर क्या आर्मर होता था, कवच होता था, जस्ट वो उसे हम कह सकते हैं, अ, बोनी आर्मर होता था, है ना, बहुत ही स्ट्रॉन्ग आर्मर होता था वो। तो ये जो आपका एक तरीके से एग्नेथा से जस्ट हम रिलेट करते थे, बट उनसे काफ़ी मायने में अलग है, क्योंकि हम देखेंगे इनमें पेक्टोरल, अ, पेक्टोरल फिन वगैरह पाया जाता था, ठीक है। तो इसमें तो फिन वगैरह देखने को मिलेगा नहीं, ये जस्ट ईल लाइक दिखते हैं, ईल है ना, ईल लाइक दिखते हैं। देन यहाँ पे और भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्लेकोडर्म्स के बारे में भी दिखाया गया है, जॉर्ड फिशेस के बारे में, है ना। जॉर्ड फिशेस जैसे कि मैंने बताया भी था, डंकलियोस्ट्रस, हाँ डंकलियोस्ट्रस टेरल जो है एक आपका प्लेकोडर्म, अ, स्पीसीज का नाम है जो कि आपके एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। ये भी डेवोनियन पीरियड के ही हैं, सिव-, सिलूरियन और डेवोनियन एरा के। डेवोनियन मतलब कहने का मतलब है सिलूरियन के तो आपके ये हो गए, अ, ऑस्ट्राकोडम और नहीं, सिलूरियन और डेवोनियन दोनों के हो गए ऑस्ट्राकोडम। अब प्लेकोडम आपको डेवोनियन और कार्बोनिफेरस के बिटवीन आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये जस्ट आपके डेवलप कहीं ना कहीं हुए प्लेकोडम्स, शार्क और स-, अ, क्या कहते हैं स्केट्स और रेज में डेवलप हो गए। देन यहाँ पे हम देखेंगे कुछ और भी फिशेज है जिसे हम कहते हैं एक्टिनोपेट्रीजाइंट्स, ठीक है, जिन्हें रे फिन्ड फिशेस कहते हैं। तो ये जाके हमारे कुछ ना कुछ मॉडर्न फिशेज में क्या है कन्वर्ट हो गए, ठीक है। और भी आप देख सकते हैं ऑस्टियोथीज हो गए और क्या है ये, सेरकोपेट्रिजियंस, है ना, लोब्ड फिन फिश, जिनके फिशेस में क्या है, लोब्ड फिन होता है। तो कुछ इस तरीके से ये लंग फिश देख सकते हैं, स्टर्जन देख सकते हैं। तो ये कुछ एंसेस्ट्री और एफिनिटीज है एग्नेथा की, जस्ट यहाँ पे आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे हम एक एक करके इनको समझाने की कोशिश करते हैं आपको। तो यहाँ पे देखिए मोस्ट एशियंट वर्टिब्रेट्स की बात करें लिविंग, जो टुडे आपको क्या है, today are the diverse group of the fishes that make the nine class of the sub phylum Vertebrata, ठीक है। तो यानी एशियन वर्टिब्रेट्स की बात करें जो अभी तक जो जीवित है एक तरीके से, अ, ग्रुप ऑफ फिशेज में, तो ये लगभग क्या है, मेकअप फाइव, मतलब इनमें से आपको पाँच वैसे स्पीसीज मिल जाएगी, नौ, नौ क्लासेस में से पाँच वैसे मिल जाएगी सब फाइलम वर्टिब्रेटा से। समझ में आ रहा होगा आपको, जितनी नौ क्लासेस हैं सब फाइलम वर्टिब्रेटा में, उनमें से पाँच वैसी मिल जाएँगी जो कि आपकी क्या है एशियंट स्पीसीज में से आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम बात कर लें एग्नेथा की बात कर लें, ठीक है, और साथ ही ग्नैथोस्टोमेटा में बात कर लें, है ना, तो यहाँ पे जो अर्ली टेट्रोपोड्स हो गए, ये कुछ एशियंट्स हो गए, है ना, एमनियोट्स हो गए, है ना, और बाद में एम्फीबियंस वगैरह जो बने, ये कुछ एशियन टाइप्स हो गए, है ना। तो इनमें से आपको पाँच ऐसी मिल जाएँगी जो कि आपके, अ, सब फाइलम वर्टिब्रेटा से आती हैं, है ना। अ, उसके बाद इनवर्टिब्रेटा भी होता है। देखिए, it is suppose that the fishes had descended from an ancient free swimming protochordate, uh, ancestor about 550 million year ago. यानी, अ, ऐसा माना जाता है, जस्ट हम सपोज करते हैं कि जो फिशेस है वो जस्ट उनके जो एक तरीके से पूर्वज कह लें, एंसेस्टर्स कह लें, वो कहाँ से हो सकते हैं, तो एशियन फ्री स्विमिंग प्रोटोकोडेट से हो सकते हैं। यानी एशियन, अ, क्या कहते हैं, पुरानी प्रिमिटिव टाइप ऑफ स्पीसीज जो होते थे, जो फ्री स्विमिंग होते थे, या मैं कहूँ इंडिपेंडेंट स्पीसीज होते थे जो कि प्रोटोकोडेट थे, है ना, उसे, उनसे जस्ट हम एंसेस्टर मानते हैं फिशेस का, ठीक है, जो कि 550 मिलियन ईयर को हमें देखने को मिलता था। Then one of the early vertebrates were the armoured jawless fishes, इसके बारे में भी मैंने बताया, ऑस्ट्राकोडर्म्स, और पिछली क्लास में भी जस्ट चर्चा करी थी हमने ऑस्ट्राकोडर्म्स कैसे होते हैं, तो ये जॉलेस फिश होता है, साथ ही इनके पास क्या होता है, आर्मर होता है, इनके हेड पे आर्मर आपको देखने को मिलेगा, कवच देखने को मिलेगा, काफी स्ट्रॉन्ग कवच होता है ये। देन ये भी क्या है, एक्सटिंक्ट हो गया पैलेजोइक एरा तक आते आते, क्या है यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं पैलेजोइक एरा खत्म हो रहा था, यानी पैलेजोइक एरा में, यानी डेवोनियन पीरियड के एंड तक ये क्या हो गया, गायब हो गए। यहाँ पे डेवोनियन पीरियड के गायब हो, मतलब धीरे धीरे गायब होने लगे, कार्बोनिफेरस से होते होते परमेनियन तक क्या हो गए, ये बिल्कुल ही एक्सटिंक्ट हो चुके थे। Then living jawless fishes along with the extinct ostracoderms placed in the super class Agnatha. तो जस्ट एक तरीके से हम क्या है, लिविंग जॉलेस फिशेस को हम क्या है, अ, किसके साथ रखते हैं, जस्ट एक्सटिंक्ट ऑस्ट्राकोडर्म्स के साथ रखते हैं, है ना, जो कि आपका क्या है, जस्ट सुपर क्लास एग्नेथा के अंडर आता है। क्यों? क्योंकि उसमें क्या है, जॉ नहीं है, लैक ऑफ जॉज है, और दो सेट आपको पेयर फिन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे भी आपको क्या है, paired fin, uh, set of pair fin देखने को मिल जाता है ऑस्ट्राकोडर्म्स में। देन, uh, Ancestry of living agnathans is not very clear, यानी एक तरीके से, अ, क्योंकि इनमें आप मैंने बताया कि two set of paired fin पाई जाती हैं, और यहाँ पे तो आपको, अ, ये एग्नेथा में, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, एग्नेथा में आपको पेयर्ड फिन देखने को नहीं मिलेगा, डिवॉइड होगा यहाँ पे, डिवॉइड का यानी नहीं होना है ना, डिवॉइड पेयर्ड फिन्स, ठीक है। जैसे कि मछ-, मछलियों में आपने देखा होगा, मछलियों में कुछ इस तरीके की मछलियाँ होती हैं और इनके साइड में इस तरीके का फिन होता है, और इस साइड भी देखोगे तो इस साइड भी होता है, दोनों लेटरल साइड आपको क्या है फिन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो फिन होता है गाइज वो पेयर्ड होता है एक तरीके से, है ना, पेयर्ड होता है। तो ये जो पेक्टोरल फिन जो है यहाँ पे पेयर्ड देखने को मिलेंगे। हो सकता है यहाँ पे सिंगल में, अ, डोर्सल फिन हो गया और साथ में एनल फिन हो गया, वो आपका सिंगल हो सकता है। लेकिन इनमें क्या है आपको नॉर्मली ट्रू फिशेज में क्या है पेयर्ड, अ, फिन्स देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, एग्नेथन्स की बात कर रहे हैं। तो एग्नेथन्स में आपको क्या है पेयर्ड फिन्स नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन ऑस्ट्राकोडर्म्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ऑस्ट्राकोडर्म्स में two set of paired fin पाया जाता था। तो देन एक तरीके से हम क्लियरली नहीं बता सकते कि जो एग्नेथन्स है वो कहीं ना कहीं उनका एग्जिस्टेंस ऑस्ट्रेकोडर्म से, अ, रहा होगा, ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको। Then do not bear much resemblance to the extinct ostracoderm, ostracoderm. तो यानी हम उनको जस्ट एक और, अ, जो एक्सटिंक्ट हो चुका है ऑस्ट्रेकोडर्म उससे ज़्यादा हम रिलेट नहीं करते, हम ये भी नहीं मानते जस्ट क्या कि उसी से ये जन्मा है, अ, जो आपके एग्नेथन्स हो गए, ठीक है। Then but they are considered to have been derived from the common ancestor. लेकिन हम ये जरूर मानते हैं कि ये सभी जो स्पीसीज हैं ये एक कॉमन एंसेस्टर से क्या है, अ, जस्ट डिराइव हुए हैं। Then one group of ostracoderm gave rise to the jawed fishes. एक ग्रुप आपका जॉड फिशेस बना और दूसरा आपका क्या है ऑस्ट्राकोडर्म से, अ, टेट्रापोड्स के साथ चला गया है ना, अ, विथ टेट्रापोड्स, यानी उनमें जॉज आ गए और एक तरीके से नया सुपर क्लास बना जिसे हम कह सकते हैं ग्नैथोस्टोमेटा। ग्नैथोस्टोमेटा का मतलब यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे जॉज, जॉड देखने को मिलेगा, है ना, जो माउथ है ओपनिंग में क्या है जॉड देखने को मिलेगा, है ना, तो जॉड ओपनिंग आपको देखने को मिलेगा, जॉड माउथ कह लो, जॉड ओपनिंग कह लो, है ना। Then however no intermediate form between the agnathans and Gnathostomata appear in the fossil record. तो जितने भी आप फॉसिल रिकॉर्ड खंगाल लो या फिर साइंटिस्टों ने खंगाला है तो देन उनको, उन्होंने ये पाया कि भाई कहीं से भी एग्नेथन्स का ग्नैथोस्टोमेटा के साथ रिलेशन जो है नहीं देखने को मिला या फिर इंटरमीडिएशन भी देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। ओल्डेस्ट फॉसिल्स की बात कर लें जो कि जॉलेस फिशेस का है, अ, कैम्बेरियन पीरियड का है ना, कैम्बेरियन पीरियड देखें तो सबसे पुराना पीरियड यहाँ पे देखिए कैम्बेरियन पीरियड है ना, सबसे ओल्डेस्ट पीरियड कहलाता है, यानी इतने ही तक हमारे पास क्या है रि-, अ, रिकॉर्ड वगैरह अवेलेबल है। तो कैम्बेरियन पीरियड में जो टू ग्रुप्स थे वो सर्वाइव अभी तक कर रहे हैं इस डेट तक, तो उसमें आपके जॉलेस फिशेज ही हैं, है ना, जॉलेस फिशेज ही आपके सबसे पुराने स्पीसीज है जो कि अभी तक सर्वाइव कर रहे हैं। क-, कौन से पीरियड तक, तो सिनोजोइक, सिनोजोइक पीरियड तक अभी तक क्या है, अ, एरा तक, अ, जस्ट अभी तक मौजूद है। सिनोजोइक पीरियड कह लो, एरा कह लो, एक ही बात है। Then Living agnathans are represented by hagfishes and lampreys, ठीक है। तो जो लिविंग एग्नेथन्स जो हैं, जो आज के समय जो जीवित हैं एग्नेथन्स, उनको हम जस्ट किस में रिप्रेजेंट करते हैं, तो hagfishes और लैम्प्रेज में रिप्रेजेंट करते हैं। Although hagfishes have no vertebra and lampreys have only rudimentary vertebrate. तो याद रखिएगा hagfishes की जब कभी हम बात करेंगे hagfishes, तो इनमें आपका जो वर्टिब्रल कॉलम कह लीजिए या वर्टिब्रा कह लीजिए, इनमें नहीं पाया जाता है, वर्टिब्रा नहीं पाया जाता है, ठीक है। इसी तरीके से हम बात करें लैम्प्रेज की, तो लैम्प्रेज में पाया तो जाता है, लैम्प्रेज में वर्टिब्रा पाया तो जाता है, लेकिन ये रूडिमेंट्री फॉर्म का होता है। रूडिमेंट्री, रूडिमेंट्री क्या होता है, तो मैंने बस जस्ट बता रखा है आपको कि ये प्रिमिटिव हो गया है ना, तो प्रिमिटिव टाइप का वर्टिब्रा पाया जाता है, जैसा कि हेमिकॉर्डेट में हमें देखने को मिलता था ना, तो, तो इसमें प्रिमिटिव, अ, क्या है, रूडिमेंट्री वर्टिब्रा पाया जाता है। देन इनको एक तरीके से, अ, ये जो still placed under the sub phylum Vertebrata में क्यों रखा जाता है, क्योंकि इनके पास क्या है, क्रेनियम पाया जाता है, क्रेनियम समझ में आ रही है। और जितने भी, जिन जिन स्पीसीज के पास क्रेनियम या ब्रेन कवर पाया जाता है, ब्रेन केस पाया जाता है, तो देन उनको हम जस्ट कंसीडर करते हैं वर्टिब्रा में, है ना, वर्टिब्रेटा में। समझ में आ रहा होगा आपको। तो ये रीज़न है कि वर्टिब्रेटा में हम, अ, लैम्प्रेज और hagfishes को डालते हैं, ठीक है, भले ही वर्टिब्रेटा मौजूद हो या ना हो, या फिर, अ, ट्रू वर्टिब्रा हो या ना हो, ठीक है, ये डिपेंड करता है उसके पास क्रेनियम है कि नहीं। अगर क्रेनियम है तो ये वर्टिब्रेट के साथ क्या है, होमोलॉजीज वगैरह शेयर करता है ना, similarities of the structure that the common origin, ठीक है, यानी कहीं ना कहीं ये कॉमन ऑरिजिन से ही निकले हैं। जिन जिन के पास क्रेनियम, अ, जो बोन है, केस है, पाया जाता है, वो सभी कॉमन ऑरिजिन से निकले हैं। एक और खासियत बता दूं आपको, ये जो जॉलेस फिशेज हैं ये आपके एक्टोपैरासाइट होते हैं, एक्टोपैरासाइट, पैरासाइट। पिछली बार भी हमने चर्चा करा था एक्टोपैरासाइट के बारे में, और ये भी बताया था कि जब हमने नेमाटोड्स पढ़ाया था तो नेमाटोड्स में भी आपके कुछ वैसे स्पीसीज थे, या ज़्यादातर स्पीसीज जो थे वो आपके एक्टोपैरासाइट्स थे, यानी ये बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर, नहीं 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 नहीं, गलत कह रहा हूँ, गलत कह रहा हूँ, एक्टो नहीं, वो एंडोपैरासाइट्स थे। क्या थे? एंडोपैरासाइट्स थे, एंडोपैरासाइट्स थे। नेमाटोड्स जो थे एंडोपैरासाइट्स थे। क्यों कहा था? क्योंकि ये बॉडी के अंदर जो आपके राउंड वॉर्म्स जो है इंटेस्टाइन के अंदर रहते थे और वहीं से आपके भोजन को जो भी न्यूट्रिशन है उसको सक वगैरह कर लिया करते थे। लेकिन कुछ स्पीसीज वैसे भी होते हैं जिनको बॉडी के अंदर दाखिल होने की जरूरत नहीं होती है, जस्ट वो बाहर से ही जस्ट क्या है किसी भी स्पीसीज के ऊपर चिपक जाते हैं। मोस्टली ये फिशेस पे क्या होते हैं, अपना ये खाना पीना चलाते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके का फिश होता है, ठीक है। और ये जो फिश है, फिश के ऊपर कुछ इस तरीके से ये जो lamprey just eel like species होता है चिपक जाता है, क्योंकि इनके पास केराटिनाइज्ड टीथ पाया जाता है, केराटिनाइज्ड तीत पाया जाता है। और ये तीत कैसी होती है, तो हॉर्नी तीत्स होती हैं, काफ़ी मुड़ी हुई तीत्स होती है और नोकीली होती हैं, शार्प तीत होती हैं, ठीक है, शार्प तीत होती है, ठीक है। और रेस्पिंग टंग पाया जाता है इनके ऊपर, रेस्पिंग टंग सा पाया जाता है, ठीक है, जो कि क्या करती है, जस्ट वो रैस्प करके स्किन को एक होल सा बना लेती है, देन वहीं से ब्लड सक करना स्टार्ट कर देती है। सकिंग पावर की बात करें तो जस्ट आपने वैक्यूम क्लीनर देखा होगा, जस्ट उसका फाइव इंटू टाइम्स कर दो तो उतना ज़्यादा सकिंग पावर ये होल्ड रखती है। यानी एक बार जब ये किसी स्पीसीज पे चिपक जाए या फिर अपने दांतों को गड़ा ले तो देन उससे छुड़ा पाना मुमकिन, मतलब नामुमकिन सा है ना, या तो उस पीस का वो क्या कहते हैं, स्पीसीज का वो हिस्सा काट के निकालना पड़ेगा, है ना। तो काफ़ी ज़्यादा एकदम तेज़ी से वो क्या कर लेती है, एकदम वैक्यूमाइज्ड कर लेती है, एकदम क्या है, सक कर लेती है। देन बात करते हैं हम लिविंग जॉलेस फिशेस के बारे में। तो यहाँ पे जो लिविंग एग्नेथास, यहाँ पे मैं जो बात कर रहा था ना, लैम्प्रेज की बात कर रहा था, क्या है ये lamprey कुछ ऐसा करती हैं, lamprey है ना, hagfishes के बारे में नहीं बात कर रहा था। देन एग्नेथास को हम या तो ये क्या है, हैक, hagfishes के नाम से जानते हैं या फिर लैम्प्रेज के नाम से, ये दोनों ही अलग अलग स्पीसीज है, ठीक है। तो ये जो रिप्रेजेंट किया जाता है अप्रॉक्सीमेटली इनमें 110 स्पीसीज पाए जाते हैं, जिन्हें क्या है दो डिफरेंट क्लासेस में मेंशन किया जाता है। जैसा कि बात करें लैक जॉज वाले जो इंटरनल ऑसिफिकेशन और साथ ही साथ जो स्केल जो है, पेयर्ड फिन्स जो है इनमें, और पोर लाइक गिल जो है opening eel like body form होता है इनमें। जॉज नहीं होगा, इंटरनल ऑसिफिकेशंस नहीं होगा, यानी स्केल्स वगैरह फॉर्म नहीं होंगे, पेयर्ड फिन्स नहीं पाया जाएगा, और साथ ही साथ क्या है, पोर लाइक गिल्स नहीं पाया जाएगा, ओपनिंग है। बॉडी कैसी होगी, तो ईल लाइक बॉडी फॉर्म होगी। समझ में आ रहा है? कहने का मतलब ये है कि इनमें जॉज, सबसे पहला तो फीचर ये हो गया कि इसमें लैक ऑफ जॉज होता है, लैक ऑफ जॉज, यानी जिनके पास जॉज नहीं दिखे, मुंह खुला का खुला रहता है इनका, तो वो आपके सभी क्या हैं, एग्नाथन्स के अंदर आ जाते हैं। देन इनके ऊपर स्केल्स भी देखने को नहीं मिलेंगे, स्केल्स जैसा कि नॉर्मली हम फिश पे देखते हैं कि इस टाइप के क्या है स्केल्स पाए जाते हैं, इस तरीके के, इस तरीके के स्केल्स पाए जाते हैं ना। तो ऐसा स्केल्स जो है आपको ट्रू फिशेज में देखने को मिलता है, लेकिन जब हम एग्नेथन्स की बात करते हैं, जॉलेस फिशेज की बात करते हैं, तो इनमें आपको नहीं देखने को मिलेगा स्केल। देन इसी प्रकार से यहाँ पे क्या है बात करी जा रही है इंटरनल ऑसिफिकेशन, इंटरनल ऑसिफिकेशन नहीं होता इसके अंदर। अ, <clears throat> उसी के बाद पेयर्ड फिन्स नहीं पाए जाते हैं, आप देखोगे सिर्फ पेक्टोरल फिन्स, पेक्टोरल कहेंगे, क्या कहेंगे इसको, पेक्टोरल नहीं कहेंगे, कॉडल फिन कह सकते हैं ना, जस्ट साइड में एक फिन होता है, बस यही पाया जाता है, ठीक है, और कोई भी पेयर्ड नहीं रहेगा फिन, है ना। और, और, और बताइए, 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 अ, मैंने बताया एक और फीचर, पोर लाइक ओपनिंग होती है, गिल्स की पोर लाइक ओपनिंग होती है नॉर्मली फिशेज में, तो इसमें आपको क्या है स्लिट्स के फॉर्म में मिलेंगे, क्या है गाइस, स्लिट्स के पाउचेस के फॉर्म में मिलेंगे, और बॉडी तो ईल लाइक होती ही है। तो because of their morphological similarities, hagfishes और लैम्प्रेज की क्या है मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज देखोगे तो दोनों एक दूसरे से एकदम सिमिलर ही देखने को लगेंगे, ठीक है। इन दोनों का जो, अ, कह, कह, कहेंगे <clears throat> बॉडी स्ट्रक्चर जो होगा बिल्कुल सिलेंड्रिकल होगा। कैसा होगा गाइस? सिलेंड्रिकल होगा या फिर ईल लाइक भी कह सकते हैं, ईल लाइक, ठीक है। ईल मछली देखी होगी आपने, है ना, ईल जस्ट आता है ट्रू फिशेज में, ठीक है। तो ईल आप साइक्लोस्टोमा में मतलब इंटरमिक्स मत कर देना क्योंकि उनके पास जॉस पाए जाते हैं। Then were formerly placed in one group. पहले क्या है, इनको एक ग्रुप में रखा जाता था जिसे हम कहते थे साइक्लोस्टोमेटा। साइक्लोस्टोमेटा का मतलब होता था गाइस जस्ट सर्कुलर ओपनिंग, है ना। साइक्लो का मतलब होता था सर्कुलर और स्टोमेटा का मतलब होता था ओपनिंग, यानी जिस जिस स्पीसीज का सर्कुलर ओपनिंग होता था, सर्कुलर माउथ होता था, है ना, उसको हम साइक्लोस्टोमेटा में डाल देते थे। तो पहले तो hagfishes और लैम्प्रेज भाई भाई थे, बट क्या है कि लैम्प्रेज जो है कुछ ए, मतलब इनफ ड्राइव्ड मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स मिल जाएगा, यानी उसमें थोड़े कुछ ज़्यादा आपको फीचर्स मिल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है which place them phylogenetically closer to the jawed fishes, यानी लैम्प्रेज जो हो गए गाइज, lamprey, lamprey में कुछ एडवांस फीचर्स पाए जाते हैं जो कि उसको क्या है ज़्यादा क्लोजर बना देता है। किसके ज़्यादा क्लोजर बना देता है, किसके बताइए बताइए। ये जस्ट आपके जो ट्रू फिशेज होते हैं, ट्रू फिशेस के क्लोजर बना देता है, समझ में आ रहा है। जो जॉ फिश, जॉड फिशेज होते हैं उनके ज़्यादा क्लोजर कहलाता है ये कौन, lamprey, ठीक है, क्योंकि उनमें कुछ एडवांस फिशेज इस मतलब फाइलोजेनेटिकली एक तरीके से क्लोजर बताया जाता है। क्यों? क्योंकि उनमें कुछ एडवांस फीचर्स होते हैं। देन बात करते हैं हम इन्हें जो एक तरीके से डिराइव जो किया जाता है, लेकिन hagfishes जो होते हैं, hagfishes इतना ज़्यादा क्लोज नहीं होते ट्रू फिशेस के, है ना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वो प्रिमिटिव टाइप के कहलाते हैं। दे देन उसके बाद there they have been placed in two different classes. तो देखिए यहाँ पे दो क्लासेस के बारे में इंडिकेट किया गया है। एक्चुअल में hagfishes को हम मैक्सनी कहते हैं, कहते हैं माइक्सनी, सॉरी माइक्सनी कहते हैं। माइक्सनी क्लास है जो कि आप में उसमें आपको hagfishes मिल जाएंगे। इसी तरीके से पेट्रोमाइजोंटिडा जो है उसमें आपको लैम्प्रेज मिल जाएंगे, ठीक है। पेट्रोमाइजोंटिडा में आपको क्या मिलेंगे, लैम्प्रेज मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसा कि ये देखिए यहाँ पे नीचे में क्या है, lamprey है, और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये आपका क्या है, hagfishes है। क्या है गाइस, hagfishes है, हैग फिश कह लेंगे, हैग फिश। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कई सारी गिल ओपनिंग है, गिल स्लिट्स है, गिल पाउचेज है, बहुत छोटे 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 छोटे, और देखेंगे इसमें गिल पाउचेज जो है टू मच है, बहुत ज़्यादा है इसमें, है ना। ये पोर ऑफ स्लाइम सैक्स है ना, ये काफ़ी ज़्यादा है। और यहाँ पे आप देखोगे जो माउथ है ये सराउंडेड है किसके द्वारा, बारबल्स द्वारा। जस्ट ये टेंटिकल्स होते हैं, सेंसरी टेंटिकल्स होते हैं। क्यों मौजूद होते हैं इनमें, तो एक रीज़न है क्योंकि इनके पास जो आईज होती है वो फंक्शनल नहीं होती, फंक्शनिंग नहीं होती है, जस्ट ये ए, काम नहीं करती आईज, है ना। ये वेस्टिजियल होता है। क्या होता है गाइस, वेस्टिजियल, यानी कहीं ना कहीं इसके एंसेस्टर्स के पास ये आईज वाली खूबी होगी, लेकिन अब जो प्रेजेंट में ये जो hagfishes बन गया है, हैग फिश बन गया है, तो इनके पास आईज नहीं है, ठीक है। तो ये जस्ट जो इसके बारबल्स हैं, जस्ट इसके क्या है, शिकार प्रे का, प्रेडेटर का पता लगाने के लिए ये यूज करते हैं इन टेंटिकल्स का, ठीक है, बारबल्स का। समझ में आ रहा होगा आपको। देन यहाँ पे आप देखेंगे कि ये रहा आपका lamprey. lamprey थोड़ा सा यहाँ पे स्लिम सा दिख रहा है आपको, और इसका जो ये फिन है यहाँ पे आप देख सकते हो साइड में, और यहाँ पे आप देखोगे जो आईज है यहाँ प्रॉपर फंक्शनिंग आईज है, और नॉस्ट्रिल भी देखने को मिलेगा आपको, यहाँ पे छोटा सा नॉस्ट्रिल है, और साथ ही साथ यहाँ पे एक्सटर्नल गिल ओपनिंग्स भी आपको मिल जाएगा। तो यही कुछ फीचर्स है जिससे कि ये ज़्यादा क्लोजर हो जाता है आपके ट्रू फिशेस से। समझ में आ रहा होगा आपको, यानी कॉन्ड्रिक्थिस और क्या कहते हैं ऑस्ट्रियोथिस से ज़्यादा क्लोजर हो जाता है, कार्टिलेजेस, कार्टिज, कार्टिलेजिनस फिश और बोनी फिशेस से ज़्यादा क्लोजर हो जाता है। देन बात करेंगे इसके जेनरिक, जेनरिक नहीं, जनरल करेक्टर्स के बारे में, जनरल करेक्टरिस्टिक फीचर्स के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले याद रखिएगा कि इनमें जॉज और क्या है, पेयर्ड अपेंडेजेस आपको नहीं देखने को मिलेंगे। यानी अपेंडेज क्या होता है, जस्ट बॉडी से जो निकला हुआ जो बाहर का जो हिस्सा होता है दैट्स कॉल्ड अपेंडेजेस, है ना। जो ये सारे जो पार्ट्स हैं, ये जो मेन बॉडी से निकला पार्ट है, ये अपेंडेजेस है। तो यहाँ पे आप देखोगे कोई भी पेयर्ड अपेंडेजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि नॉर्मली हम देखते हैं ये जो फिन्स होते हैं फिशेस में पेयर्ड में पाए जाते हैं, बट यहाँ पे आपको पेयर्ड नहीं देखने को मिलेगा। साथ ही इनमें जॉज नहीं होते हैं। देन बात करें जो बॉडी है hagfishes का और साथ ही साथ लैम्प्रेस का, वो कैसा होता है, सिलेंड्रिकल होता है और इलोंगेटेड होता है, लंबा होता है, पतला है ना, सिलेंडर लॉन्ग होता है, इलोंगेटेड होता है। और ये जनरल रिजेंबल क्या, मतलब एक तरीके से आ, हम इनको क्या मान लेते हैं, जस्ट ईल की तरह दिखता है, तो है ना, तो इस ये जस्ट ईल की तरह रिजेंबल करता है। देन उसके बाद there are no paired appendages, इनमें कोई भी पेयर्ड अपेंडेजेस नहीं होती, यहाँ पे भी तो लिखा ही था पहले ही। But they do not have median fin, साथ ही मीडियन फिन भी नहीं होता। और इनमें क्या है, supported by cartilaginous fin rays, यानी यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देख रहे होंगे आप, यहाँ पे कार्टिलेज के जो बने हुए फिन रेज आपको देखने को मिलेंगे। तो इसी से इनको सपोर्ट मिल पाता है, थोड़े बहुत इन्हीं से स्विम कर पाते हैं, काफ़ी तेज़ी से स्विम करते हैं ये। देन बात करें इसके तीसरे करेक्टरिस्टिक फीचर की, तो इसका जो स्किन होता है गाइज नेक्ड होता है। क्यों? क्योंकि इस पे जो स्केल्स जो है नहीं पाए जाते हैं, स्केल्स वगैरह जो होते हैं नहीं पाए जाते, केराटिनाइज स्ट्रक्चर नहीं पाया जाता है, एब्सेंट होता है। देन स्किन काफ़ी ज़्यादा इनका सॉफ्ट होता है। क्यों? क्योंकि इनके पास क्या है, म्यूकोस ग्लैंड प्रेजेंट होता है। क्या गाइस, म्यूकोस ग्लैंड इनके स्किन के ऊपर पाया जाता है, जो कि इसके स्किन को काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है। देन उसके बाद हम बात करें स्केलेटन जो है <clears throat> ये ऑसिफाइड नहीं होता आगे चल के। जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे कार्टिलेज क्या होते हैं, फर्दर आगे चल के ऑसिफाइड होके बोन्स वगैरह बना लेते हैं, तो इनमें आपको एक भी बोन्स देखने को नहीं मिलेंगे, स्केलेटन इनका ऑसिफाइड नहीं होता। और क्या है, रेदर इट इज फाइब्रस और कार्टिलेजियस, या तो ये सिर्फ क्या हो सकता है, फाइब्रस होगा या तो फिर कार्टिलेजियस ही आपको देखने को मिलेगा, है ना।
तो ये फेबरस और कार्टिलेजियस होता है। नोटोकॉर्ड जो है वो परसिस्टेंट यानी <clears throat> नोटोकॉर्ड इसमें देखने को मिलेगा। वर्टिब्रा जो है रिड्यूस हो जाता है और कम कहीं कहीं पे एब्सेंट हो जाता है, यानी hagfishes में आपको वर्टिब्रा देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही हम बात करें पांचवें फीचर की, तो lamprey जो है just sucker like oral disc होता है इसके पास, जिसमें कि डेवलप केराटिनाइज टीथ होते हैं। जस्ट अगर मैं इसका माउथ बनाऊं तो ये देखिए, ये ओपनिंग होगी माउथ की और ये कुछ इस तरीके के होंगे। lamprey का तो बड़ा ही खतरनाक सा मुंह होता है, तो इस तरीके के पैने पैने से तो पहली बात दांत होंगे इसके, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, ये इस तरीके से पैने पैने दांत होंगे, ठीक है, ये केराटिनाइज टीथ होंगे। और <clears throat> hag fishes, hag fishes possess biting mouth. Hag fishes के पास भी केराटिनाइज टीथ होता है, लेकिन वो जस्ट एक तरीके से होता है काटने वाला टाइप माउथ होता है ना, जस्ट सकर माउथ नहीं होता, बाइट करने वाला माउथ होता है। That has two rows of eversible keratinized teeth on the tongue. और क्या है, दो रोज आपको देखने को मिलेगा इनके टंग के पास, इस तरीके से दो रोज इस तरीके का केराटिनाइज, ऊपर में नहीं मिलेगा, जस्ट नीचे की तरफ इस तरीके से दो रोज अ, मिलेगा। क्या है, केराटिनाइज टीथ है ना, शार्प हॉर्नी टीथ इनके जस्ट hagfishes में भी देखने को मिलेंगे। ये hagfishes में इस तरीके का देखने को मिलेगा, यानी मिक्सनी में आपको इस तरीके का देखने को मिलेगा और आपको लैम्प्रेज में कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा, ठीक है। देन बात करें डाइजेस्टिव सिस्टम जो है, इनमें डिस्टिंक्ट स्टोमक यानी अलग से स्टोमक जो है देखने को नहीं मिलेगा, और जो माउथ है डायरेक्टली वो क्या है इंटेस्टाइन में जाके ओपन हो जाता है। lamprey का जो इंटेस्टाइन होता है वो स्पाइरल फोल्ड होता है, और इनमें जो क्या कहते हैं स्पाइरल फोल्ड होता है, साथ ही साथ इनमें क्या होता है सीलिया होता है। क्या होता है गाइस, सीलिया प्रेजेंट होता है। In hag fishes the fold present but cilia are absent, ठीक है। अ, क्या क्या होता है, आंतों में फोल्ड तो होता है बट क्या होता है सीलियाज नहीं पाए जाते हैं। समझ में आ रहा होगा आपको। देन हार्ट की बात करें तो इनमें क्या है, हार्ट होता है साइनस वेनोसस के साथ, यानी इनमें चैम्बर्स मौजूद होते हैं, जैसे कि आर्ट्रियम हो गया और साथ ही साथ एक वेंट्रिकल जो है पाया जाता है इसके हार्ट में। और सिंगल सर्कुलेशन होता है। क्या होता है, सिंगल सर्कुलेशन, डबल सर्कुलेशन नहीं होता ब्लड का, सिंगल सर्कुलेशन होता है। Gills are supplied with blood by aortic arches. क्या है, गिल्स मतलब जो ब्लड का जो सप्लाई होता है उसके गिल्स तक, वो होता है ऑर्टिक आर्चेस की मदद से, जो कि अराइज होता है कहाँ से, हार्ट से, ठीक है। ब्लड हैज इरिथ्रोसाइट्स और ल्यूकोसाइट्स पाया जाता है, इरिथ्रोसाइट्स और ल्यूकोसाइट्स पाया जाता है इनमें, जो ये दो सेल्स हो गए। देन उसके बाद आठवां फीचर जो है, नंबर ऑफ गिल्स जो है hagfishes में और lamprey में, वो आपको अलग-अलग देखने को मिल सकता है। या बात करें हम सबसे पहले लैम्प्रेज की, तो इसमें सेवन से लेके सेवन पेयर, ज़्यादा नहीं, छः से सात ऐसे ही होता है, तो सेवन पेयर ऑफ गिल्स आपको मिल जाएंगे। छोटे छोटे से इस तरीके से गोले गोले से गोले गोले से होते हैं बॉडी के, और जैसे ऐसा लगेगा कि ये आईज की तरह लगेगा, बट बड़ा ही एलियन टाइप स्पीसीज लगता है ये। Then <clears throat> five to sixteen pair आपको गिल्स कहाँ मिलेंगे, तो hagfishes में आपको पाँच से छः, सोलह पेयर या सिक्सटीन पेयर, काफ़ी ज़्यादा इनमें क्या होते हैं गिल्स पाए जाते हैं। देन ब्रेन जो होता है इनका काफ़ी स्मॉल होता है और अलग सा दिखता है, है ना, अ, अलग होता है एक तरीके से। देन नर्व कोड हो गया और क्या हो गया, ten pair of cranial nerves हो गया, वो भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। <clears throat> Ten pair of cranial nerves, जो ब्रेन में जो नर्व्स वगैरह होते हैं तो टेन पेयर होता है उनका। देन उसके बाद हम बात करेंगे sense organ by sense organ for perceiving location, ठीक है। ये जस्ट लोकेशन फाइंड आउट करने के लिए आ, उनका सेंस ऑर्गन वर्क करता है। और टेस्ट हो गया, हियरिंग हो गया, वो भी उनमें प्रेजेंट होता है। आईज की बात करें तो पुअरली डेवलप आपको मिलेगा hagfishes में और मॉडरेटली आपको डेवलप मिलेगा lamprey में, यानी हल्का बहुत आपका क्या है लैम्प्रेज में तो देख सकेगा लेकिन hagfishes वो उतना अच्छे से वॉच नहीं कर पाएगा चीज़ों को, ठीक है। वन पेयर और two pair of semi circular canal present होगा, एक या फिर दो pair semi circular canal present होता है। देन सेक्सेस इसमें सेपरेट होते हैं एग्नेथा में, यानी क्या होते हैं ये डायोसियस होते हैं, डायोसियस। लेकिन इनमें एक प्रॉब्लम भी दिखेगा, वो मैं बाद में बताऊंगा, जस्ट hagfishes में देखने को मिलता है। गोनाड्स कैसा होता है गाइस, अनपेयर्ड होता है और गोनाडक्ट्स जो है, गोनाडोडक्ट्स जो है वो एब्सेंट होता है, यानी कोई डक्ट नहीं पाया जाता, ट्यूब नहीं पाया जाता गोनाड्स को आ, में से जो क्या कहते हैं जो सेक्रेट होता है, जस्ट <clears throat> सेक्स सेल्स वगैरह जो होते हैं तो वो नहीं होता। देन देखिए फर्टिलाइजेशन जो है इसमें एक्सटर्नल होता है, यानी जो भी फॉर्मेशन होता है एग का वो आपका एक्सटर्नल होता है। साथ ही हम डेवलपमेंट की बात करें तो does not include a does not include a larval stages in hagfishes, यानी hagfishes में आपको लार्वल स्टेजेस नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन ओमोसेट्स लार्वा जो है, लार्वल स्टेज जो है वो आपके लैम्प्रेज में प्रेजेंट होते हैं। आप सभी को मालूम होगा कि जो लैम्प्रेज वगैरह जो हैं, lamprey <clears throat> स्पॉनिंग के समय पे पता है कहाँ चले जाते हैं स्पॉनिंग, ये पहुंच जाते हैं जस्ट फ्रेश वाटर में, यानी रिवर्स में काफ़ी तादाद में ये इन्वेड कर देते हैं रिवर में, ठीक है। जहाँ पे साफ पानी होता है, जस्ट मीठा पानी होता है, तो ये रिवर को इन्वेड कर देते हैं और वहीं पे स्पॉनिंग करते हैं, इन्वेड कर देते हैं, स्पॉनिंग एग ले करते हैं। और जब उनमें एग हैच आउट होता है तो उसमें से लार्वा जो फॉर्म होता है, और आप सभी को मालूम होगा जो आपका जो एडल्ट lamprey होगा वो मर जाता है वहीं पे, ठीक है। और जो लार्वा होता है गाइस वो वापस से ओशन में चला जाता है, लार्वा जो है वापस से ओशन में चला जाता है। तो कुछ इस प्रकार का लाइफ साइकिल होता है इनका। तो उसको जब हम lamprey के बारे में पढ़ेंगे तो अब आपको और भी अच्छे से इसको डिटेल में बताएंगे। तो बारहवां यहाँ पे hagfishes जो है, यहाँ पे आपको प्रोनो प्रोनेफ्रिक किडनी देखने को मिलता है, ठीक है। ये एंटीरियरली लोकेटेड होता है, यानी उसके जस्ट माउथ वाले रीजन के पास। और मीजोनेफ्रिक किडनी जो है पोस्टेरियरली लोकेटेड होता है hagfishes के। देखिए दो किडनी होती है, एक होता है प्रोनेफ्रिक और एक होता है मीजोनेफ्रिक, ठीक है। ये पोस्टेरियरली यानी एनस के साइड में, और ये जो प्रोनेफ्रिक है वो माउथ के साइड में होती है। वाइल एक और किडनी होता है जिसे हम कहते हैं ओपिस्थोनेफ्रिक किडनी, जो कि आपका क्या है lamprey में पाया जाता है। मोस्टली ये जो वेस्ट होता है वो अमोनिया को सेक्रेट करते हैं, ये मेन नाइट्रोजनियस वेस्ट होता है, ठीक है। अमोनिया आप जानते होंगे काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होता है और इसे जस्ट बाहर करने के लिए, वेस्ट को एक्सक्रीट करने के लिए काफ़ी अलग टाइप का किडनी चाहिए होता है ना। तो यहाँ पे प्रोनेफ्रिक और मीजोनेफ्रिक हो गया ना, इस टाइप की किडनी पाई जाती हैं। देन क्लासिफिकेशन कर लें इनकी फटाफट। तो जो क्लासिफिकेशन जो है यहाँ पे डिस्कस किया गया है इन लिविंग ग्रुप्स का, तो इनमें से जो काफ़ी जो आपके क्या है एग्नेथन्स के वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, है ना, वो फॉसिल्स में पाए जाते हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेकोडम को हम इंक्लूड नहीं करते एग्नेथन्स में, है ना, क्योंकि वो भी जॉलेस फिशेज में आते हैं, क्योंकि वो विलुप्त हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, उनको हम इसलिए नहीं करते हैं एग्नेथा में इंक्लूड। Then super class Agnatha की बात करें तो ये क्रैनिएट कोडेट्स होते हैं, इनमें पाउच लाइक गिल्स पाए जाते हैं, लैकिंग जॉज, जॉज नहीं पाए जाते, और ये ऑर्डोविसियन पीरियड से ये अभी तक प्रेजेंट है। ये सुपर क्लास जो है टू एक्सटेंट क्लासेस में जाना जाता है। देखिए पहला क्लास जो है हमारा क्लास मिक्सनी है, जिसे हम hagfishes कहते हैं। इनमें जो नॉस्ट्रिल्स होता है guys at the top of snout, यानी जो जस्ट स्नाउट होता है, नथुना जिसे कह सकते हैं हम, वहाँ पे इसका नॉस्ट्रिल पाया जाता है, नाक के छेद पाए जाते हैं। देन यहाँ पे आईज जो होता है वेस्टिजियल होता है। अभी अभी मैंने बताया था कि ये क्या होता है, कभी ना कभी इनके प्रिमिटिव स्पीसीज में इनमें आईज पाया जाता होगा, लेकिन यहाँ पे आपको क्या है बहुत ही पुअरली डेवलप आईज देखने को मिलेगा, ठीक है, पुअरली डेवलप आईज देखने को मिलेगा। यही रीजन है इसे हम आईज वेस्टिजियल कहते हैं। Then tongue with two rows of horny teeth, तो यहाँ पे आप देखोगे जो टंग होता है इसका, यहाँ पे दो रो मिलेगा इस तरीके के हॉर्नी टीथ का, ठीक है, जस्ट बाइट करने के लिए, कट करने के लिए ये यूज करते हैं इनको। देन माउथ जो है सराउंडेड होता है बारबेल्स, तो यहाँ पे माउथ जो होगा ना गाइस कुछ इस तरीके के बारबेल्स होते हैं, या फिर हम टेंटिकल्स भी कह सकते हैं ना। तो सेंस के काम आते हैं just. And then slime glands होते हैं along body one to sixteen pair of gills, यानी स्लाइम ग्लैंड्स हो गए, साथ ही साथ यहाँ पे बॉडी के ऊपर क्या है एक से लेके सोलह पेयर आपको गिल्स, गिल्स के मिल जाएंगे। इस तरीके से छोटे-छोटे आंख की तरह दिखेंगे, लगेंगे, बट वो आंख नहीं होता, जस्ट वो गिल्स होता है, ठीक है। तो वो गिल्स हो गए, साथ ही सिंगल फिन जो है एक्सटेंडेड आपको मिलेगा अराउंड द पोस्टीरियर एंड, यानी जो उसके एनल वाला रीजन है, जो उसके बॉडी का लास्ट वाला पार्ट है, वहाँ पे बॉडी पे आपको सिंगल फिन देखने को मिलेगा, ठीक है। इस तरीके का स्पीसीज होता है। और यहाँ जस्ट मैंने गलत सा बना दिया, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके का होता है और यहाँ पे कुछ इस तरीके का पेक्टोरल, ये पेक्टोरल कह रहा हूँ, इस तरीके का फिन देखने को मिलता है ना hagfishes में। देन <clears throat> ओनली ऑर्डर प्रेजेंट, ठीक है, इसमें आपको एक ही ऑर्डर देखने को मिलेगा। तो पहला ऑर्डर क्या है यहाँ पे, आ, ये देखिए यहाँ पे एक चीज और था, पोस्टीरियर एंड पेंसिलियन, ये देखिए पेनसाइल्वेनियन, हाँ पेन साइल्वेनियन सब पीरियड से ये प्रेजेंट है अभी तक। और यहाँ पे क्या है, ओनली वन ऑर्डर प्रेजेंट, और इनमें आपका जो एक ही ऑर्डर बचा पड़ा है अभी तक। तो ये मिक्सिनी फॉर्म्स हो गया। एग्जांपल्स की बात करें तो ये हो गया बेडेलोस्टोमा हो गया, और मिक्सिनी हो गया, और क्या हो गया, एप्टाट्रेटस हो गया, एप्टाट्रेटस इंड्रा बरियाई, क्या है ये, इंड्रम बरियाई, ठीक है। तो ये कहाँ पाए जाते हैं, तो इंडियन ओशंस हो गया और सीज नियर अंडमान आइलैंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको <clears throat> देखने को मिल जाएंगे, इंडियन ओशंस में आपको आसानी से मिल जाएंगे। देन दूसरा क्लास हो गया हमारा पेट्रोमाइजोंटिडा, ये आपका होता है लैम्प्रेस, ठीक है। इनमें जो गिल्स पाए जाते हैं या नंबर ऑफ गिल्स की बात करें तो यहाँ पे सेवन पेयर ऑफ गिल्स मिल जाएंगे ओपनिंग, और ये क्या है, जस्ट थ्रू पोर्स, पोर्स की तरह ये ओपन होते हैं ना, जस्ट, uh, लेटरली ये प्लेस्ड होते हैं। और वहाँ पे आपको आईज भी देखने को मिलेगा, है ना, लेटरली, uh, क्या है, दो आईज भी आपको मिल जाएंगे, और, uh, सिंगल नॉस्ट्रल देखने को मिलेगा। और <clears throat> नॉस्ट्रल जस्ट वर्क नहीं कर रहा वो क्या कहते हैं आपका, uh, गैस एक्सचेंज वाला, है ना, ये जस्ट एक तरीके से एशियन फीचर है, है ना। देन, अ, हॉर्नी टीथ हो गया, ऑरल सकर हो गया, देन हॉर्नी टीथ, अ, क्या हो गया, टंग के पास आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और एक से दो डोर्सल फिन होंगे इसमें, और टेन जेनरा और फोर्टी थ्री स्पीसीज इसके पाए जाते हैं। ये भी क्या है, पेनन सेल्वेनियन पीरियड सब पीरियड से ये भी प्रेजेंट है। देन ऑर्डर पेट्रोमाइजोंटिडो फॉर्म्स जो है इसमें आते हैं आपके पेट्रोमाइजोन और लैम्प्ट्रा आता है, लैम्पेट्रा। तो यहाँ पे देखिए क्या है, let us study about these details, ठीक है। मैक्सिनी के बारे में थोड़ा सा डिटेल में हम जान लेते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और लिखा, a whale that dies and the falls, uh, to the ocean bottom attract the thousand of hagfishes that will feed on it for year, ठीक है। तो जब कभी एक बड़ा सा वेल जो है मर जाता है और क्या है वो समुद्र के नीचे चला जाता है, तो उसके ऊपर कई सारे हजारों आपके हैगफिश क्या होते हैं, फीड कर रहे होते हैं। और एक खास बात ये भी है हैगफिशेस का कि ये, अ, एंडोपैरासाइट नहीं होते, ये, अ, ये क्या होते हैं, सॉरी एक्टोपैरासाइट नहीं होते, ये, ये जस्ट क्या है जो मरे हुए जीव होते हैं, अ, उन पे फीड करने का काम करते हैं, है ना। अ, जस्ट लाइक, अ, जैसे आपके होते हैं ना टेट्रीवोरस, डेट्रीवोरस टाइप, है ना, तो कुछ इस टाइप के ऑर्गेनिज्म है, मरे गले सड़े हुए चीज़ों पे ये अपने फीडिंग करते हैं। तो क्लास मैक्सिनी जो है ये इंक्लूड करता है सारे हैगफिशेस को, और इनमें जो बिलोंग करने वाला जो एक सिंगल ऑर्डर है वो मैक्सिनी फॉर्म्स है। इसमें सेवेंटी डिस्क्राइब्ड स्पीसीज बताया गया है हैगफिशेस में, और मोस्ट ऑफ स्पीसीज जो है वो आपको कोल्ड वाटर यानी अटलांटिक और पैसिफिक ओशन में पाए जाते हैं। बेडलोस्टोमा, मैक्सिनी, एपेट्रेटस और सम कॉमन जनरा है इनमें जो आपके जो स्पीसीज पाए जाते हैं वो मैक्सिनी फॉर्म वाले हैं, मतलब हैगफिशेस के हो गए। देन हैगफिशेस जो है आपका एक्सक्लूसिवली मराइन होता है, यानी ये किसी भी पीरियड में अपने क्या है जस्ट फ्रेश वाटर में नहीं जाता, जस्ट लैम्प्रेज की तरह, है ना, ये टोटली मराइन होता है। देन ये कैसा होता है तो प्रेडेटर और स्कैवेंजर होता है ऑफ द सी, है ना। अ, किस मतलब दूसरे जीवों पे आश्रित होता है, साथ ही साथ ये मरे गले हुए मतलब जो जीव मर जाता है उसी पे ये डिपेंड करता है अपनी फीडिंग के लिए। देन ये फीड करता है डेड और डाइंग फिशेज हो गए, मोलस्कस हो गए, क्रस्टेशियंस हो गए जो क्रैब वगैरह होते हैं ना, उन पे फीड करता है। साथ ही साथ कुछ एनालिड्स होते हैं उन पे भी ये फीड करने का काम करता है। देन हैग फिशेज यूजुअली क्या है, ब्यूरो बना के रहते हैं, गड्ढा बना के रहते हैं मड के अंदर, सैंड के अंदर। और ये जो हैग फिश एंटर कहाँ करते हैं तो बॉडी के अंदर जस्ट ये एंटर कर जाते हैं, कोई भी डेड मरा गला जो भी, अ, जस्ट एनिमल होता है, है ना। और ऑरिफिस और by digging the hole into the body, है ना, जस्ट वो क्या है, जस्ट छेद करके बॉडी के अंदर वो घुस जाते हैं और वो अंदर ही अंदर उस बॉडी मतलब बॉडी को डिकम्पोज करना स्टार्ट कर देते हैं, मतलब एक तरह से खाना खाने लग जाते हैं ना। Then around the mouth is an array of barbels, क्या है कि इनके माउथ के अराउंड आप देखोगे, जैसे कि ये रहा एक, अ, जस्ट <clears throat> ये हैगफिश का डायग्राम है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे इसके माउथ ये टंग के ऊपर देख रहे होगे काफी सारे क्या है केराटिनाइज टीथ है और ये दो रोज हैं इसके, है ना। यहाँ पे दो लाइन देखोगे इसके, अ, जस्ट केराटिनाइज टीथ के, और इनके साइड साइड क्या है बार्बल्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना। ये बार्बल जस्ट सेंसरी टेंटिकल्स हैं, इसके बारे में भी बता रहा हूँ। तो <clears throat> around the mouth is an array of barbels, just ये क्या है सेंसरी टेंटिकल्स की तरह वर्क करते हैं क्योंकि इनके पास आईज नहीं होती, तो जस्ट इसी से ये क्या है अपने प्रे का, अ, या फिर शिकार का जस्ट पता लगाते हैं। देन टंग इनका कैसा होता है तो इनमें दो प्लेट होता है केराटिनाइज टीथ का, और that can fold over the act like a pincer rasp bits of flesh, ठीक है। तो ये जस्ट ये क्या है इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं जस्ट ये अपने, अ, टीथ को, है ना। अ, जस्ट एक तरीके का पिंसर होता है ना <clears throat> इस तरीके का, देखा होगा आपने पिंसर, है ना, जस्ट किसी चीज़ को काटने पकड़ने के लिए यूज़ किया जाता है पिंसर। तो ये रैस्प बीट्स यानी एक तरीके से घिसता हुआ जस्ट क्या है बॉडी के अंदर होल कर देता है इसका जो ये जो टंग है, क्योंकि इनमें काफ़ी शार्प टीथ होते हैं, इनके पास केराटिनाइज टीथ होते हैं। For attaching more firmly on its prey, तो यही रीज़न है कि इनके पास जो पिंसर लाइक टीथ तो एक तरीके से कह सकते हैं रैस्प बीट्स लाइक पाया जाता है, जिससे कि वो आसानी से वो अटैच हो सकते हैं अपने, अ, क्या कहते हैं प्रे से, ठीक है। हैग फिशेज जो है ऑफन क्या है ties not to in its, uh, tail which they moves along the length of the bodies until presses firmly against the body of the prey. तो यहाँ पे आपने जैसे कि देखा, देन हैग फिशेज जो है only living vertebrates that have a cranium but no vertebral column, ठीक है। तो हैग फिशेज आपका एक मात्र एक लौता वर्टिब्रेट्स है जिनमें आपके क्रेनियम पाए जाते हैं बट वर्टिब्रल कॉलम नहीं पाया जाता है। साथ ही स्केलेटन जो है इनका कार्टिलेजिनियस होता है। और एविडेंस की बात करें तो ये इनका जो एविडेंस है एटीन एस, ये जो सेडबर्ग यूनिट होता है राइबोसोमल सीक्वेंस का, तो ये आपका एटीन एस राइबोसोमल सीक्वेंस इनमें पाया जाता है। Has shown that the vertebra have the loss secondarily, um, and that the more closely related to the lampreys, uh, as thought previously. ठीक है, तो जैसा कि अभी हमने पढ़ा जस्ट प्रीवियस, अ, लाइनों में कि ये वर्टिब्रा में जो ये पाया जाता है, इस, <clears throat> ये जो एटीन एस राइबोसोमल सीक्वेंस है, है ना, तो वर्टिब्रा में ये बताता है कि वो जस्ट सेकेंडली वो क्या है, जस्ट लॉस कर देगा, है ना, वर्टिब्रा को क्या है अपनी बॉडी में लॉस कर देगा। और more closely related to the lamprey, और बहुत ही ज़्यादा क्लोजर होगा ये lamprey के। Then they are mostly completely blind but have insense smell touch which leads to their foods. ठीक है, तो ये क्या होता है, टोटली कंप्लीटली ब्लाइंड होता है और ये जस्ट सेंस कर सकता है और स्मेल कर सकता है और टच कर सकता है, है ना। जस्ट उसको अपना फूड वगैरह फाइंड करना हो तो उससे अपने टेंटिकल्स की मदद से, बारबेल्स की मदद से ये ढूंढ सकता है। गिल्स जो है इनका मॉडिफाइड होता है पाउचेज में, और वेराई आपको नंबर में अलग-अलग मिल सकता है, छः से चौदह नंबर, अ, के हो सकते हैं इसमें, अ, गिल्स। और ये जो फ-, कहाँ ओपनिंग होते हैं, तो ये फैरिंक्स में जाके ये ओपन होते हैं, और as well as the exterior by small tubes. ठीक है, तो अंदर से ये क्या होते हैं, नहीं बाहर से ये क्या होते हैं, स्मॉल ट्यूब्स के फॉर्म में आपको देखने को मिलेंगे, छोटे छोटे से, मतलब एकदम ऐसा लगेगा कि आईज की तरह है, बट मतलब जो उसमें मूवमेंट होता है ना, जस्ट, अ, बंद होता है और क्लोज होता है, ओपन होता है, तो देन ऐसा लगेगा कि आईज की तरह, बट वो आईज नहीं होता, जस्ट वो क्या होते हैं, अम, गिल स्लिट्स होते हैं। Then in genus Myxine all tubes after joining together open to the exterior by a single aperture by each side forming the external gills opening. ठीक है, तो ये जो सारे जितने भी, अ, ट्यूब होते हैं एक साथ जुड़ के, है ना, और बाहर की तरफ एक मतलब एक साथ मतलब खुलते हैं सिंगल अपर्चर में, है ना। तो एक तरीके से एक्सटर्नली क्या ओपनिंग होते हैं, गिल ओपनिंग कहते हैं हम, है ना, मतलब गिल ओपनिंग फॉर्म करते हैं बाहर की तरफ। Water enters through the nostril, water क्या है, नॉस्ट्रिल से अंदर जाता है, और ये पंप कहाँ होता है, pump inside the water into the gills chamber, और ये गिल से होता हुआ, अ, सॉरी, अ, नॉस्ट्रिल से होता हुआ पानी, अ, कहाँ जाता है, गिल्स के पास जाता है, गिल्स चैम्बर्स पे जाता है, और गिल्स चैम्बर से क्या कर लिया जाता है, वाटर से जो ओ टू है एक्सट्रैक्ट कर लिया जाता है और उसको वापस से बॉडी मतलब ब्लड सर्कुलेशन मिला लिया जाता है। Then skin also function as an organ of gas exchange. ठीक है, तो गिल्स तो करता ही करता है, साथ ही साथ उसका जो स्किन होता है, स्किन भी जस्ट, अ, गैस एक्सचेंज के लिए फंक्शन करता है। अभी और भी रह रहा है थोड़ा सा देखिए। hagfishes जो है, अ, उनमें एक अदर एनाटॉमिकल फीचर्स की बात करें या फिजियोलॉजिकल पिकुलरिटीज की बात करें कि इनमें लो प्रेशर सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, यानी हाई प्रेशर सर्कुलेशन नहीं देखने को मिलेगा, काफ़ी एकदम धीमी गति से उनमें क्या होता है, सर्कुलेशन हो रहा होता है ब्लड का। क्योंकि यहाँ पे देखिए क्या है, with three accessory hearts besides the main heart that lies, uh, behind the gills. यहाँ पे इनके पास तीन हार्ट पाई जाती है, क्या है, थ्री हार्ट्स पाई जाती है, और जो मेन हार्ट है वो जस्ट उसके गिल्स के पास देखने को मिलेगा। Unlike other vertebrates the body fluid of hagfishes isoosmotic. ठीक है, अ, अदर वर्टी मतलब, अ, क्या कहते हैं, अदर वर्टिब्रेट्स को अगर हम छोड़ दें तो इनमें बॉडी फ्लूइड जो है hagfishes के अंदर वो किस तरीके से होता है, आइसोऑस्मोटिक होता है। ठीक है, सी वाटर में।
Then around the bile duct there are insulin B cells. Bile duct के अराउंड क्या मिलेगा आपको? इंसुलिन बी सेल्स मिलेगा, जो कि रिजेंबल करता है दोज ऑफ द वर्टिब्रेट्स, ठीक है। अ, जो जितने वर्टिब्रेट्स होंगे आपको इंसुलिन बी क्या है इन बाइल डक्ट के पास देखने को मिलता है, है ना। देन पिट्यूटरी ग्लैंड जो है जस्ट अपीयर होता है प्रिमिटिव ऑर्गन की तरह। एक चीज और है यहाँ पे, hagfishes जो है उसका जो स्लाइम है, अ, जस्ट कंटेन करता है hundred and thousand of thin protein threads. यानी जब जैसे ही उसको क्या है जस्ट एक डर सा महसूस होता है या फिर अपने आसपास, अ, किसी, अ, मतलब, अ, ऑर्गेनिज्म का प्रेजेंस देखता है तो वो क्या है रिलीज कर देता है जस्ट एक म्यूकस टाइप, है ना। और वो जो म्यूकस होता है, वो जो स्लाइम होता है, वो हंड्रेड और थाउजेंड थिन फाइबर्स कंटेन करता है। अगर उसको क्या है सुखा दिया जाए, है ना, और स्ट्रेच किया जाए तो जस्ट वो स्पाइडर सिल्क की तरह एकदम देखने को लगेगा, है ना। और पोटेंशियली इसको हम यूज़ कर सकते हैं क्या बनाने के लिए, तो जो आपके नायलॉन हो गए, स्ट्रेंथ, नायलॉन का स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए हम उसमें यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिक बनाने के लिए यूज़ करते हैं, और भी बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं। तो hagfishes जो है सेक्रेट करता है अमाउंट ऑफ स्टिकी म्यूकस, क्या होता है बहुत ही चिपचिपा सा पदार्थ क्या है वो सेक्रेट करता है, जिसे हम स्लाइम कहते हैं। From the mucus glands position along its body, है ना, जस्ट उसके बॉडी से रिलीज होता है। When disturbed और हैंडल्ड रफली अ hagfishes exudes a milky, uh, secretion that is contact with the sea water from a slippery slime that make impossible to hold, uh, the animal, ठीक है। तो ये जैसे ही मतलब किसी डिस्टर्बेंस को महसूस करता है या फिर आसपास किसी दूसरे स्पीसीज का प्रेजेंस महसूस करता है तो वो hagfishes जो है अपनी तरफ से क्या है मिल्की सेक्रेशन निकालने लगता है। और ये क्या है <clears throat> जस्ट ये कांटेक्ट आता है ना सी वाटर के, तो ये एक तरीके से स्लिप-, स्लिपरी स्लाइम में बदल जाता है, बहुत ही चिपचिपा और स्लिपरी स्लाइम में बदल जाता है। अगर आप क्या है जब एक बार सेक्रेट कर देता है, अ, जस्ट ये lamprey, ये हैग फिश अपने बॉडी पे ये स्लाइम, तो देन उसको पकड़ पाना जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पॉसिबल सा हो जाता है। म्यूकोस जो है यूजफुल होता है उसके प्रोटेक्शन के लिए, एनिमल के लिए, है ना, जब वो फीडिंग कर रहा होता है। अ, <clears throat> देन बात करें रिप्रोडक्शन की, तो hagfishes में, अ, रिप्रोडक्शन है जो कि अच्छे से उसको डॉक्यूमेंटेड नहीं किया गया, अच्छे से नहीं बताया गया है, क्योंकि कुछ hagfishes जो होते हैं वो क्या होते हैं, माना जाता है कि हर्माफ्रोडाइट होते हैं। Since they have certain individual, कुछ इंडिविजुअल्स को देखा गया है कि उनके एक एंड पे जो गोनैड होता है वो क्या है लार्ज योकी एग कंटेन करके रखता है, और दूसरा जो है जस्ट टेस्टिस होता है। सिंस टेस्टिस जो है जस्ट मैच्योर होने के बाद स्पर्म उनमें नहीं पाया जाता टेस्टिस में, है ना। They are not consider as functional testis, उसको एक तरीके से फंक्शनल टेस्टिस में कंसीडर नहीं किया जाता क्योंकि उनमें से स्पर्म रिलीज नहीं होता है। Then invertebrates gonad pass through a hermaphrodite stage, तो जस्ट ये क्या है जब वर्टिब्रेट क्या है जब उसका गोनाड जो है वो हर्माफ्रोडाइट स्टेज से पास कर रहा था, जब उनमें क्या होता है जो, अ, Male and female sex organ जब होता है, दोनों उनमें जब पाए जाते हैं तो उसको जस्ट हम मानते हैं वो एक डेवलपमेंटल स्टेज में है ना। Hagfishes gonad represent a stage in which the intermediate still passes persist, है ना। तो जस्ट उनमें जो रिप्रेजेंट जो है वो रिप्रेजेंट करता है, सॉरी गोनाड जो है hagfishes में रिप्रेजेंट करता है कि वो किस स्टेज पे हो, किस स्टेज पे है, ठीक है। उनमें किसी भी प्रकार का लार्वल स्टेज नहीं पाया जाता है। यंग वन जो है हैच होता है as completely formed small hagfishes, ठीक है। तो जैसे ही अंडे से जो बाहर निकलता है ना जस्ट हैग फिश, तो वो प्योरली हैग फिश की ही तरह दिखता है, यानी इसमें किसी भी प्रकार का लार्वल स्टेजेस नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है हमारा क्लास पेट्रीमाइजोंटिडा है, यानी lamprey है। इसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में और भी डिटेल में और भी अच्छे से पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको फोर कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बताना है, यूनिक फीचर के बारे में बताना है जो कि hagfishes में पाया जाता है, ठीक है। तो ये जब चैप्टर कंप्लीट होगा तब हम इसे करेंगे। तो देन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, समझ में आया हो, अगर नहीं भी समझ में आया कहीं पे तो आप मुझे कमेंट में करके पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन बटन प्रेस कर देंगे तो हमारी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जाके अपने TELEGRAM Channel और व्हाट्सएप ग्रुप जहाँ भी हो इसको फैला डालिए, ठीक है। तो मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।